हलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का ITI Easy Electrician के यूटूब चैनल में आज हम लोग Current Affairs के Questions को देखने वाले हैं जो की Latest Questions है 2020 के जो के आपकी आगामी सभी एक्जामों में आते ही हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं Question No.1 से Question No.1 में है राजिव गांधी खेल रतन पुरसकार 2020 2020 से किस भारती क्रिकेटर को सम्मानित किया गया है तो इसका Right Answer Option B हो जाएगा रोहित सर्मा रोहित सर्मा को राजिव गांधी खेल रतन 2020 का दिया गया है तो थोड़ा सा जान लेते हैं राजिव गांधी खेल रतन पुरसकार के बारे में तो इस पुरसकार में एक पदक और एक प्रसस्ती पत्र और साढ़े साथ लाख रूप्या पुरसकार के रूप में दिया जाता है इस पुरसकार की स्थापना वर्स 1901 में किया गया था 1901 में इसका किया गया था तो और यह भी इंपोर्टेंट है कि कितने लोगों को दिया गया है तो पांच लोगों को दिया गया है तो क्रिकेट में रोहित सर्मा को दिया गया है और पैरा एथलेटिक्स में दिया गया है मरियपन टी को और टेवल टैनिस में मोनिका बत्रा को दिया गया है और आपको कुस्ती में दिया गया है विनेश फोगाट को और होक्की में रानी को दिया गया है सूश्री राणी को दिया गया है तो इसका राइट एंसर क्रिकेट में पूछ रहा था तो इसका रोहित सर्मा को दिया गया है नेक्स्ट है ऑस्टेलिया ओपेन 2020 पूरुष एकल का खिताब किसने जीता है तो इसका राइट एंसर होगा ओप्षन नम्मर ए नुवाग जोकोवीच को मिला है औस्टेलिया ओपेन 2020 नेक्स्ट है औस्टेलिया ओपेन महिला एकल का खिता किसे किसने जीता है तो इसका राइट एंसर होगा option number C हो जाएगा इसका right answer Sophia Canon को next है US Open 2020 पूरु शेकल का खिताब किसने जीता है तो इसका right answer हो जाएगा option number A Dominic theme और उप वी जेता थे Alexander, Jareb जो थे उप वी जेता थे next है US Open महिला 2020 महिला एकल का किसने जीता है तो US Open को जीता है इसका right answer option D हो जाएगा नाओमी उसाखा ने जीता है next है fade cup heart पुरसकार के लिए नामित होने वाले पहली भारती खिलाडी कौन बनी है तो पहली भारती खिलाडी बनी है सानिया मिर्जा बनी है इसका right answer option A हो जाएगा चलिए next है E पंचायत पुरसकार 2020 का प्रथम पुरसकार किस राज ने जीता है तो इसका right answer option D हो जाएगा हिमाचल परदेशनी जीता है नेक्स्ट है दादा साहिब फाल के अंतराष्टी फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस अभिनेता को मर्नो प्रांत सम्मानित किया जाएगा चलिए option देखते हैं यहाँ पे है सुसान सिंग राजपूत इर्फान कान, रिसी कपूर और अम्रिस पूरी तो इसका right answer होगा option number A सुसान सिंग राजपूत को दिया जाएगा नेक्स्ट है बेस्ट फिल्म के लिए दादा साहिब फाल के अंतराष्टी फिल्म समारो पुरसकार 2020 किसे मिला तो बेस्ट फिल्म के लिए दादा साहिब फाल के अंतराष्टी फिल्म के लिए मिला है इसका right answer option B हो जाएगा चलिए next है हाल ही में किसे डॉक्टर श्यामा परशाद मुखर जी पुरसकार 2020 से सम्मानित किया गया है तो किसे गया गया है तो इसका right answer option B हो जाएगा सर्वनंद सोनिवाल को किया गया है next है हाली में साथ जहां online अंतराष्टी चेंपियनशिप सतरंज चेंपियनशिप किसने जीता है online अंतराष्टी चेंपियनशिप तो इसका right answer option A हो जाएगा सक्रियाज ममेदी रो यह अजर बैजान के ग्रेंड मास्टर थे इन्होंने ही जीता है next है औसकर पुरसकार 2020 में किस फिल्म को सर्शेष्ट फिल्म का पुरसकार दिया गया है औसकर में तो इसका right answer option B हो जाएगा पैरा साइट next है हाली में किसे एक लव्य अवर्ड से सम्मानित किया गया है तो इसका right answer option B EC का चोधरी हो जाएगा next है निक कई एशिया पुरसकार 2020 के लिए किसे चुना गया है तो इसका right answer हो जाएगा आपका T.Pradip T.Pradip को चुना गया है तो IIT मदरास के प्रोफेसर है T.Pradip को यह सम्मान नैनो प्रदोग की अधारित जल सोध रिसर्च के लिए दिया गया है T.Pradip को हाल ही में पदम स्री पुरसकार से भी सम्मानित किया गया था गरेगरी मार्गूलीस यह दो लोगों को अधारित पुरसकार दिया गया है 2020 का तो दोस्तो यह मोस्ट 15 इंपोर्टेंट करेंट एफिर्स थे तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक चरूर करिएगा चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में अधार्ट